अश्कार मित्रों स्वागत है आप सभी का आज की हमारी इस ओनलाइन क्लास में दोस्तों आज की हमारी इस क्लास का टॉपिक है Numbers 3 in 1 यानि की 1 से लेके 100 तंक की गिंतियां तीन भासाओं में कौन-कौन सी हिंदी, संस्कृत और अंग्रेजी यहाँ पर हम लोग आज सीखने जा रहे हैं एक से लेके 100 तक की किंति तेन भासाओं में हिंदी में, संस्कृत में और अंग्रेजी में तो चलिए शुरू करते हैं एक, संस्कृत में एक को एका और अंग्रेजी में वन बोलते हैं ठीक है? एक, एका, वन दो, संस्कृत में दो, दो या दुया भी होता है, ठीक है? दो या फिर दुया अंग्रेजी में टू, ठीक है? दो, दो, टू तीन, तीन को संस्कृत में त्रिया बोलते हैं त्रिया, अंग्रेजी में थ्री चार को संस्कृत में चत्वारा बोलते हैं और English में 4 5 5 को संस्क्रेद में 5 5 बोलते हैं और English में 5 6 6 को 6 को बोलते हैं संस्क्रिद में 6 6 7 7 को संस्क्रेद में 7 7 8 आठ को संस्कृत में अस्ट बोलते हैं अस्ट और इंग्लिश में 8 9, 9 को संस्कृत में 9 और 9 या फिर नवम ठीक है नवम भी होगा और या फिर इंग्लिश में बोलेंगे इसको 9 ठीक है दस दस या दसम दस का संस्क्रित हो जाएगा दस या फिर दसम और इसका इंगलिस होगा 10 ग्यारा ग्यारा को एका 10 इंगलिस में 11 बारा बारा 12 इंगलिस में 12 तेरा तेरा को संस्क्रित में 3 और इंगलिस में 13 ठीक है चौदा चौदा को चतुर 10 ठीक है चतुर मतलब 4 दस मतलब 10 ठीक है चार और 10 मिलके होगा चतुर 10 ऐसे ही इंगलिस में 14 पंदरा पंदरा का पंच दस पंच दस 15 जोला सो डस 16 सत्रा सत्रा का संस्कृत सब्दस सब्दस और इंगलिस 17 अठारा अठारा का संस्कृत अच्टा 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 संस्कित नव दस और English 19 ठीक है 20 की संस्कित विन्स थी और English 20 21 की संसकित एक विन्स थी और English 21 ठीक है 22, 22 को संस्क्रित होगा 22, और इंगलिस होगी इसकी 22, ठीक है 23, 23 को संस्क्रित में 32, 32 कहते है 22 होता है, फिर इसमें 1, 2, 3, 4, 5, यही जुरता चला जाएगा जो उसके बात की गिंतिया होंगी, ठीक है 32, 23 को कहते हैं और यह होगा 23 24, 24 संस्क्रित में होगा और इसकी इंगलिस हो जाएगी 24, 24 ठीक है 25, 25 को 25 कहते हैं और इसकी इंगलिस होगी 25, 25 ठीक है 26, 26, 27 इसकी संस्क्रित होगी 25 और इसका 26 27, 27, 27, 28, 28, 29, 29, 30, 30 और इसका इंगलिस होगा 30 ठीक है 30 का 30 होगा और इसकी इंगलिस होगी 30 इसके बाद 31, 31 का होगा संस्क्रित एक 30 एक 30 एक 30 ठीक होगा 31 और यह हो जाएगा इसका 34 35 35 35 35 कि अंग्लेजी होगी 35 36 36 36 हिंदी इंदी है तो इसका संस्कृत क्या होगा 63 33 36 36 इसकी अंग्लेजी होगी ठीक है 37 37 37 38 38 39 39 44 40 41 42 42 43 43 44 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 45 45 45 45 45 45 45 45 46 अंग्लेजी होगा 46 46 46 कहते हैं जप लिए 2 जवी इनसत कहते हैं और इसका अंग्रेजी होगा 46 46 47 का सब चत्वार इनसत 47 48 का उन्चास का नौव चत्वार इनसत 49 पचास का पंचासत 50 एक क्यावन का एक पंचासत 51 बावन का दूई पंचासत 52 तिरपन तिरपन का त्री पंचासत 35 अब देखें यहाँ पर 55 हो गया तो उसके बाद उसमें एक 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 एड़ कर जांग एक दोटिक है त्री चार तो 35 53 ओजर्वन चत्वत पंचासत 54 55 55 55 56 56 56 सब्ट पंचासत 57 अठ्थावन अर्ष्ट पंचासत 58 उन्सट नौ पंचासत 59 सश्ट सश्ट बोलते हैं साथ को ठीक है साथ संस्कीदुगा सश्ट और इसकी अंग्रेजी होगी 60 60 का 60 एक सश्ट एक सश्ट इसकी इंग्लीज होगी 61 62 हिंदी है इसकी संस्कीद होगी 260 और इंग्लीज होगी 62 63 63 का संस्कीद होगी 360 और इसकी अंग्रेजी होगी 63 63 64 64 का संस्क्रिट होगी 40 60 60 और इसकी अंगले जी होगी 64 65 65 का संस्क्रिट होगी 65 65 65 66 66 का 60 60 टिक यह सब्सक्ति होगा 70 60 होगी इसकी शंस्कित और इसकी आंग्लेजी होगी 66 66 66 67 सब्सक्ति का 16 होगा 1767 संस्कित तर उन्गिजी ओगी 67, 68, 68 का ऐस्ट 270, संस्कित हो गी 68, और अंगिजी हो गी 68, 79, 79 का संस्कित हो गी 69, और इसकी अंगिजी होगी 69, 70, 70 का सब्तती, सब्ता थी इसकी संस्कृत हो जाएगी और इसकी अंग्लेजी होगी 70 71 कि है कि एक सब्ता थी ठीक है यहीं सब्ता थी है वह सिमें लोटि जुटता जला जाएगा तो 41 कि हो जाएगा एक सब्ता थी और 71 72 72 में दुई सब्ता थी और अंग्रेजी में 72 73 संस्क्रिट होगा इसका और इसकी अंग्रेजी होगी 73 74 74 की संस्क्रिट हो जाएगी 47 ती और इसकी अंग्रेजी होगी 74 75 75 का पंच सब्ता थी इसकी अंग्रेजी होगी 75 26 66 का संस्क्रिट होगा सट सब्ता थी और इसका अंग्रेजी हो जाएगी 76 76 77 77 सब्सक्राइबißtI गाव सब्सक्राइब पाज उसाप्धादी य्यक्त में तो और इसका अंग्रेजी गुंति हो जायेगे 77 कि अठनलण डॉन जर्फ पाखhr 딱र ओगा है इस्टप्त रॉस्ट क्यां इसका अंग्रेजी युग जिए 788 89 89 संस्कृत ही नौ सब्थाति थी होगा ठीक हापी सब्था तथी और इसकी अंग्रेजी गिंथी होगी 79 असी को संस्कृत में 20 ती और अंग्रेजी में 80 80 80 के बाद आता है 81 81 इसकी संस्कृत होगी 80 80 होता है 80 का तो वही इसमें 80 जुड़ेगा 81 82 82 82 82 83 83 84 84 85 85 और इसकी अंग्रेज़ी होगी 85 86 86 और इसकी अंग्रेज़ी होगी 86 87 87 संस्कित होगी 87 और इसकी अंग्रेज़ी होगी 87 87 88 88 का और संस्कित हो होगी 88 थे अस्तासी थे और इसकी अंग्रेजी होगी 88 189 नमाजी की संस्कित होगी 80 to 89 90 का किसी संस्कित होगी 90 और इसकी अंग्रेजी भी जाएगी 90 नवती ठीक है तो इसी में फिर एक दो तीन जुड़ेगा एक्यानवे एक्यानवे संस्कृत हो जाएगी एक नवती और अंग्रेजी 91 बानवे का दुड़े नवती दुड़े नवती हो जाएगी संस्कृत और इसका नाइनटी टू नाइनटी टू इसके अंग्रेजी होगी ठीक है तिरानवे का त्री नवती जरानवे चतुर नवती 94 पंचानवे पंचनवती 95 जियानवे सटनवती 96 97 97 98 98 99 99 99 100 100 का होगा सतम और मुझे जी होगा इसकी 100 कि यह थी हमारी एक से लेकर 100 कि हिंदी अंग्रेजी और संस्कृत तीनों भासों में गिन्टी एक साथ आसा है कि आप लोगों को इन तीनों भासों में गिन्टियां अच्छे से समझ में आ गई होंगी और अगर इसमें आप कोई भी कोई नंबर नहीं समझ में आया कुछ भी नहीं समझ में आया है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूस सकते हैं ठीक है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिए और अपने मित्रों के साथ जो भी पढ़ाई कर रहे हैं उनके साथ सेयर करिए और हमारे ऐसे ही ग्यान वर्थ झाल